अपने शेहर की लेटिस खबरों के लिए यूज को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं संसद भवन पर आतंकी हमले का साजिश करता अफजल गुरू का बेटा गालिब गुरू दसवी में 95 पृतिशत और बारवी में 88 फेसदी अंक हासिल करने के बाद अब डॉक्टर बनना चाहता है गालिब फिलहाल मेडिकल एंट्रेंस एक्जाम की तयारी कर रहा है गालिब का कहना है कि वो तुर्की में मेडिकल की पढ़ाई के लिए जाना चाहता है लेकिन अभी तक उसके पास पासपोर्ट ही नहीं है 18 साल का गाले गुरू अपने नाना, गुलाम, मुहम्मद और मा तवस्सुम के साथ रहता है गालिब इन दिनों मेडिकल एक्जाम की तयारियों में लगा हुआ है जो 5 मई को होनी है गालिब ने कहा अगर वो इस परिक्षा को पास नहीं कर पाया तो उसे तुर्की के एक कॉलेज में स्कॉलर्शिप का ओफर है वो वहाँ जाकर पढ़ाई करना चाहता है लेकिन अभी तक उसके पास पासपोर्ट नहीं है गर्तलव है कि अफजल गुरू को फासी मिलने के बाद उसकी पत्नी तबस्सुम ने कहा था कि अब उसका परिवार शांती के साथ बाकी जिन्दगी जीना चाहता है न्यूस डेस्क